बहुत ही दुख है क्योंकि कांग्रेस पार्टी जो बोलती थी कि हम बेटियों को बहुत प्यार करते हैं, बेटियों को आगे लेके आना है, और आज उन्होंने बेटियों को ही लाइन मार दी। और ये बहुत दुख वाली बात है क्योंकि जो बेटियां हैं ये सियासत नहीं करती, लेकिन सेवा इतनी करती हैं और ऐसे संभालती हैं सब चीज़ें। पाँच साल हो गए मुझे, मैं अमेरिका रहती थी जहाँ पे मुझे चांस मिला, राहुल गांधी जी ने मुझे बुलाया और दिया टिकट, और थोड़े से मार्जिन से हम पीछे थे। तो क्योंकि यहाँ पे अकाली दल पुराना बैठा हुआ है, वो पीपल जैसा यहाँ पे उसने जड़ें फैला रखी हैं। और उसके बाद सरकार बनी, मेरे मैं लकी थी कि मुझे पाँच साल मिल गए और मैंने अपने पाँच सालों में इतना ज़्यादा काम किया है अपने इलाके में, अपनी सरकार से इतना कुछ लेके आई हूँ, इतनी सड़कें बनवाई और हीरो साइकिल इंडस्ट्री यहाँ पे बन गई है जो चालीस चालीस साल से काम नहीं हो वो मैंने करवाई, और जितनी छोटी इलेक्शंस थी वो सब हमने जीती। तो आज अकाली दल को पता चल गया था कि इतनी स्ट्रांग बन चुकी है ये लड़की, तो अभी हमारे साथ गेम इन्होंने चला दी है। कांग्रेस को क्या पता नहीं था हमारे लीडर्स को कौन वहाँ पे काम कर रहा है। दस साल पहले जो बंदा हार के गया उसको कैसे आप ला सकते हैं, वो भी इसलिए कि वो एक्स सी एम के वो जवाई हैं मैडम भट्ठल के, और क्या काबिलियत है उनमें। कभी स्टेटमेंट सुना है उनका आपने कि उन्होंने कोई अकाली दल के खिलाफ दिया हो? क्या उनके पॉलिटिक्स करने का तरीका है? क्यों हमारी सीट खराब की जा रही है? अगर यहाँ पे अकाली दल में हम क्यों जिए, अकाली दल जबरदस्ती हमारे ऊपर थोपा जा रहा है इतने सालों से। छोटी एक इलेक्शन थी जहाँ पे इन्होंने क्या किया, मैंने तब भी बहुत आवाज़ उठाई तीन साल पहले, जाकर साहब को बोला और, और लीडर्स को बोला कि भैया यहाँ पे हमारा काउंसलर का जो इलेक्शन है तो ये एक बंदा हमारे लोग दे रहे हैं, इनको आप लड़ाए। तो वहाँ पे भी उन्होंने जो अकाली दल के साथ एक कांग्रेसी नेता चलता था उनके कहने से वहाँ पे टिकट दिया, वो जाखड़ साहब को पता है। तब हमारी पार्टी अस्सी वोटें डली जो हमने जीती हुई थी इलेक्शन, वहाँ पे अस्सी डली। वही काम अभी कर दिया इन्होंने। जो अभी सीट हमने पाँच साल में इतना सब सीटें जीती पड़ी हैं, सब लोग इतना, कुछ लोग बस वो बना लेते हैं जो लीडर्स हैं वो चलते तो अकालियों के साथ हैं कि अरे ये तो साथ नहीं चलते, ये तो साथ नहीं चलते। इसके अलावा जब हमने अकेले अभी रैली की, दस हजार बंदा कहाँ से आया? वो कोई सियासत नहीं जानता था, वो आम लोग थे जो जिनको उम्मीद थी कांग्रेस से कि हाँ वो अच्छा काम कर रहे हैं, वो अच्छे लीडर दे रहे हैं हमें, वो कोई ठग चोर नहीं दे रहे हमें।
तो क्या समझते हैं रैली की नवजोत सिद्धू घोषित करके गए आपको उम्मीदवार, फिर भी ये सब?
देखिए भैया, इसमें मैं क्या कह सकती हूँ, हमें तो वो हाई कमांड मिलती नहीं है। हम हम तो कोशिश किया कई बार कि प्रियंका जी को मिले कि हमें कौन मिलता है। जो पंजाब का लीडर्स हैं वही सही पोजीशन बताएंगे। वहाँ पे सबकी इनकी जिम्मेवारी थी तीनों की, चाहे वो इंचार्ज है, चाहे वो प्रधान है, चाहे वो सीएम है। अगर वो आज हमारे सही मुद्दे नहीं उठा रहे, कल और बड़ी बातें होंगी हमारे पंजाब की, क्या वो उठाएंगे?
क्या लगता है सिद्धू की सुनी नहीं गई फिर वहाँ पे?
मुझे ये क्या पता अभी क्या कैसे वो फैसले ले रहे हैं।
हम्म।
मैं तो ये चाहती थी कि जो हमारा जो लीडर होते हैं, जो भी लीडर है, मैं जो लीडर हूँ, अगर मुझे यही नहीं पता मेरे इलाके में क्या प्रॉब्लम है, कौन बंदा जीते, कौन, तो क्या मैं लीडर हूँ? बताएं।
लेकिन एक तरफ सोनिया अ, प्रियंका गांधी अ, यूपी में महिलाओं को ज़्यादा टिकट दे रहे हैं।
मुझे तो खुद अच्छा था, मैंने खुद बनाया कि ਧੀਆਂ ਹੱਥ ਡੋਰ ਦਿਓ।
हम्म।
बेटियां बहुत अच्छा काम करती हैं और जो इतना ये गलत हो गया हमारा सिस्टम इतना करप्ट हो गया है, बेटियां करप्शन में नहीं जाती, वो तो काम करती हैं, उनको लोगों का काम करना है, लोगों को बड़ा एक अच्छे सी नींद आती है उनके जो अगर वो लीडर्स हैं तो। लेकिन ये देखिए, मैं तो खुद हैरान हूँ कि सारी बेटियां को इन्होंने पीछे खड़ा कर दिया पिछली लाइन में।
तो क्या कह रहे हैं आपने पाँच साल मेहनत किया।
ये तो प्रियंका जी देखें, ये क्या क्या उनको पता नहीं है कि यहाँ पे कौन कौन लड़कियां काम कर रही हैं? क्यों नहीं वो लड़कियों का उन्होंने साथ दिया? क्यों नहीं वो चाहती कि अच्छी लड़कियां आए? कितनी चार पांच तो लड़कियां हैं, इस ऐसे काम में तो परिवार साथ ही नहीं देते। कोई परिवार चाहता नहीं कि हमारी बेटी सियासत में आए, इसीलिए क्योंकि अगर हमें वो शक्तिशाली करती, चार पांच लड़कियां उन्होंने निकाल दी हैं जो टीम से, तो बच्चियां और आती हैं, हम और लेके आते।
हम्म।
मुझे सारा पंजाब जानता है, मैंने पंजाबी में इतना गाया है, इतना सब लड़की लोग मेरा गाना सुनती थी।
हम्म। जी, तो हाईकमान ने कभी आपसे बात नहीं की इस बारे में कि आपको टिकट देना नहीं देना कुछ ऐसे भी?
नहीं, मुझे कोई बात नहीं कि सब मुझे तो ठीक लग रहा था क्योंकि मैं, मैं मेरा दुनिया में इतना आ, मैंने काम किया है, मुझे लोग भी जानते हैं और मैंने अच्छे से अपनी ड्यूटी निभाई है। अभी दस साल पुराना कोई आप किसी को खुश करने के लिए मैडम भट्टल को उसके जवाई को टिकट दे रहे हैं, ये मैंने थोड़ी सोचा था कि प्रियंका जी ऐसे फैसले लेंगी या हमारी हाईकमांड ऐसे फैसले लेंगी।
हम्म, तो भी आपकी किसी से बात हुई हो कि भाई?
देखो, मेरा स्वभाव है लड़ना, हमने मैंने गुरु गोविंद सिंह जी को गाया है, मैं अपनी हाईकमांड को भी बोल रही हूँ, आप भी अभी भी ध्यान दें, मैंने गुरु साहब को इतना गाया है, उन्होंने अन्याय के खिलाफ मुझे लड़ना सिखाया।
हम्म, तो भी आपका क्या रणनीति रहेगी अभी भविष्य में?
देखिए, जो मेरी किस्मत है, जो मेरी तकदीर है, मैंने लोगों के लिए काम करना है। मैंने बीस साल लोगों में गाया है, सबको पता है बिट्टी का क्या स्वभाव है। वो तो मैंने तो सच की राजनीति करनी है और वो करती रहूंगी अपनी उम्र में।
नहीं, कभी चुनाव लड़ेंगे आज़ाद या या किसी और?
ये परिस्थितियां तो देखो भगवान लेके आते हैं। मुझे पहले कौन सा पता था, मैं तो गाई गाने में थी, मेरी शादी इस परिवार में हो गई और मुझे क्या पता था, मैंने इतना आ, सिख सिखिज्म पे गाया कि वो जोश मेरे दिल में है, हैं जी, कि मैं मुझे सियासत में मैं आ जाऊंगी। तो मैं तो सबसे मैं तो सही बात में मैंने अपने लोगों के लिए काम करना है। जो लीडर्स होते हैं वो तो आपस में मिल जाते हैं, जैसे वो थे आ, आ, क्या था ना वो एक जो लड़ते थे अंडरटेकर वगैरह, उसको क्या बोलते थे, रेसलिंग।
हम्म। डब्ल्यू।
जो रेसलिंग में सबको पता चल गया अरे मिलके खेल रहे हैं, वही तो हमारे यहाँ हो रहा है। मिलके छोटा ऐसा बंदा ले आओ, कोई अपोजिशन ही ना रहे आपकी। इनको पता था कि धोबी क्या धोबी जैसे पटका के मारते हैं, ऐसे इस लड़की ने हमें मारना है।
तो ये इनकी चिंता थी, ऐसे ही इन्होंने दूर कर दी।
अब अगर किसी और सीट से टिकट मिलती है या कोई शक की बात होती है तो फिर कोई सहमति बनेगी?
नहीं, क्यों मेरा घर आप क्यों मुझसे छुड़वा रहे हैं? लोग ऐसा लीडर चाहते हैं जो उनके घर पे रहे, उनके पास रहे, जो दिन रात उनकी पहुंच हो। मुझे बताएं।
मतलब विरोध अपना जारी रखेगी।
नहीं, मैं देखिए मेरी किस्मत है, मैं ये बता रही हूँ विरोध, मैं ये लोगों की बात कर रही हूँ, मैं सच पे बात कर रही हूँ, मैं किसका विरोध कर रही हूँ?
रोष रोष तो है।
मैं किसका विरोध कर रही हूँ? मैंने तो किसी का विरोध ही नहीं किया।
हम्म।
मैं तो जैसा सिस्टम छह साल से चला आ रहा था, मुझे विरोध कर रहे थे कांग्रेसी, मुझे रोक रहे थे कि इसको भगा दे।
हम्म।